पलामू प्रमंडल से जुड़ी सभी ताजातरीन खबरों के लिए सिर्फ एक ही जगा बंची धन्यूज और बंची धन्यूज अब यूटीब पर दी नीचे दिये गए लिंक पर क्लिक करें और सब्सक्राइब करें और बेल एकन दबाना ना भूले ताकि पलामू से जुड़ी सभी ताजातरीन खबरें सबते पहले पहुँचे आपके बार में नमस्कार आप देख रहे हैं बंची धर नियूज प्रस्तुत है समाचार खरोंधी प्रखंड के बजरमरवा में जारखंड यूपी सीमा का निरिक्षन गढ़वा एसपी अश्विनी सिंहा ने बुद्वार को किया निरिक्षन के करब में खरोंधी थाना तथा आरंगी कोरेंटाइन सेंटर का भी निरिक्षन किया इस दौरान एसपी अश्विनी सिंहा ने जारखंड तथा यूपी बॉर्डर पर तैनात जारखंड के पुलिस जवानों एवं उतर प्रदेश पुलिस जवानों से आने जाने वाले लोगों के बारे में जानकारी लेते हुए कहा ज़ार खंट तथा यूपी सिमा पर लॉकडाउन का कठोरता से पालन करे। साथी उन्होंने उनसे कहा कि किसी भी परिस्थिती में एक राजी से लोग दूसरे राज्य में नहीं जाना चाहिए। साथी कहा वैसे छोटे बड़े पक डंडी जो दोनों राजीयों को जाती हैं उस पर निगरानी करते रहना है। लॉकडाउन दो के दौरान किसी प्रकार का लापरवाही बरदाश्थ नहीं किया जाएगा। इस खरब में खरोंधी थाना पहुचकर थाना परिसर काभी निरिक्षन किया। निरिक्षन के दौरान थाना प्रभारी सहित सभी जवानों को कई दिशा निर्देश भी दिये। इस के लावा लॉकडाउन दों का सही सही पालन करने का भी निर्देश दिया। इसके बाद आरंगी पंचायत के मध्य विद्याले में बनाएगे कोरेंटाइन सेंटर का निरिक्षन किया, जिसमें कोरेंटाइन में रखे गए एक मात्र व्यक्ति गोरग कुमार से बात की। गोरग कुमार ने बताया 18 अप्रेल से कोरेंटाइन में है, एसपी ने गोरग कुमार को कुरोना से बचाओ के कई दिशा निर्देश दिये, इसके साथ ही कोरेंटाइन सेंटर में मौजूद व्यवस्था की भी जायजा लिया, गढ़वा, एसपी ने पत्रकारों से कहा खरौ लोग से तुएप का उप्यो करने की अपील की है, इस मौके पर एसडियो कमलेश्वर नारायन, सडिपयो अजीत कुमार, नगर उन्टारी पुलिस इंस्पेक्टर अशोग सिंग, भवनात्पुर्पुर्पुलिस इंस्पेक्टर राम जी महतो, नगर उन्टारी थाना प्र प्रभारी पंकज, तिवारी, खरोंधी थाना, प्रभारी चंद्रभुषन, प्रसाद सिंग आदर लोग मौजूद थे। पुलिस कर्मी और पुलिस पदादिकारी ने बताया कि लॉगडाउन का जो निर्देश है, सभी निर्देशों का अनुपालन किया जा रहा है, और जितनी छूट 20 तारे के बाद की गई है, उसका अभी अनुपालन सही धंग से किया जा रहा है, उच्छे जाने पर दोनों के पुलिस पदादिकारी और मिलिस्टेट ने बताया कि कोई परेशानी ने है हम लोगों के साथ, और आपस में कोपरेशन करके, लॉगडाउन का अनुपालन ठीक धंग से हो, इसके लिए हम लोग परियत्यशनी है, खरौंदी में अभी तक कोई परेशानी सामने तो नहीं के परेशनी है।